कल Babar Azam ने शानदार शतक लगाया था, 177 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने शतक पूरा किया था। पीएसएल का ये उनका पहला शतक था। कई लोग कहने लगे कि यार Babar Azam ने बहुत ही ज्यादा Selfish innings खेल दी है, क्योंकि आखिरी के 16 गेंदों पर उन्होंने शतक पूरा करने के लिए 20 रन बनाए थे। चूंकि 241 रन, 240 रन बनाने के बाद भी टीम हार गई मुकाबला, तो लोग किसी ने, किसी ने भी गेंदबाजी को जिम्मेदार नहीं ठहराया। बोले लगे कि आखिरी 16 बॉल पे जो 20 रन बनाए ना Babar Azam ने, इसी वजह से जो है Babar Azam की टीम को हार का सामना करना पड़ा। Selfish innings इनको बोल दिए। आज क्या हुआ, Fakhar Zaman ने आखिरी 20 गेंदों पर 28 रन की पारी खेली, 30 बॉल पे 72 रन बना चुके थे, लेकिन शतक पूरा करने के लिए आखिरी 20 गेंदों पर उन्होंने 28 रन बनाए। बोल रहे कि क्या ही इनिंग्स खेली है। शास्त्रों में इसे ही दोगलापन कहा गया है, लेकिन आज कोई Fakhar Zaman को Selfish innings नहीं कह रहा है। सबके मुंह में दही जमा हुआ है मेरे ख्याल से, हमको तो यही लग रहा है। और वो कमेंटेटर का क्या नाम है, साइमन डूल या डुअल, उसकी बैटरी थोड़ी खराब हो गई आज, शायद उनके मुंह में फेविकॉल लग गया होगा। आज नहीं बोल रहे हैं कि वो Selfish innings, क्यों? क्योंकि आज लाहौर कलंदर्स की टीम जो है मुकाबला जीत गई है। तो ये दोगलापन थोड़ा कम कर दीजिए सर, वरना मैं तो निकालता ही रहता हूं समय समय पर बहुत लोगों का, और खास करके कराची मीडिया माफिया का, है ना। आज कोई कराची मीडिया माफिया नहीं बोल रहा है, कोई नहीं बोल रहा है Selfish innings है Fakhar Zaman की, कोई नहीं बोलेगा। मैं जानता हूं यार, ऐसे रिलाई थोड़ी करता हूं इनका, ऐसे थोड़ी मेरे से ये लोग किलसे हुए रहते हैं। हम्म, रिलाई जरूरी है, करता ही रहूंगा, ठीक है, धन्यवाद।